Hello everyone, welcome back to Target for IQ. मेरा नाम है वैभव एंड आज की क्लास में हम Election Commission के बारे में पढ़ेंगे। जैसा कि हम सब हम सब लोग ये जानते हैं, Election Commission हाल फिलहाल में काफ़ी चर्चाओं में रहा था। सुप्रीम कोर्ट ने भी इससे रिलेटेड अपना एक जजमेंट दिया है। क्या क्यों चर्चा में था, क्या जजमेंट था, वो मैं कल की वीडियो में डिस्कस कर चुका हूं, आप जाके कल की वीडियो चेक करें। अब आते हैं वापस Election Commission कि एक Election Commission एक परमानेंट एंड इंडिपेंडेंट बॉडी है। बात आती है परमानेंट बॉडी कैसे, जैसे हम सब जानते हैं India is a democratic country और डेमोक्रेसी में जो election होता है वो फ्री और फेयर होता है। Election कौन कंडक्ट कराता है? Election कंडक्ट कराता है Election Commission. ठीक, अगर Election Commission खाली होगा तो क्या election हो सकता है? नहीं। तो इसलिए ये एक परमानेंट बॉडी है, यानी कि इस Election Commission में कोई ना कोई उपस्थित रहेगा, कभी भी ये Election Commission खाली नहीं होगा। तो इसलिए Election Commission is a permanent body. अब बात आती है इंडिपेंडेंट कैसे, तो Election Commission इंडिपेंडेंट ऐसे है कि अपना election कराते समय Election Commission को कोई भी कंट्रोल नहीं कर सकता, चाहे किसी की भी सरकार हो, कोई भी ऑर्गेनाइजेशन हो, वो Election Commission को कंट्रोल नहीं कर सकता। Election Commission इंडिपेंडेंटली अपना काम करती रहेगी। अब कुछ जान लेते हैं कि Election Commission constitution में कहां-कहां मेंशन है, कौन-कौन से अनुच्छेद हैं, किस भाग में है ये Election Commission, इसके बारे में जानते हैं। Election Commission पार्ट 15 में दिया गया है। ये आपका प्रीलिम्स में क्वेश्चन पूछ लेते हैं कि कौन से पार्ट में Election Commission है। फिर सेकंड प्रीलिम का क्वेश्चन बनता है कौन-कौन से आर्टिकल्स हैं या रेंज कहाँ है, कहाँ से कहाँ तक है Election Commission की। तो याद रखना रेंज है 324 से लेके 329 एंड पार्ट है 15। सेकंड आपका क्वेश्चन बनता है प्रीलिम्स में कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी, कि क्या Election Commission कॉन्स्टिट्यूशनल है? जी हाँ, ये कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है क्योंकि हमारे संविधान में Election Commission के बारे में बताया गया है। अब कुछ जो ये आर्टिकल्स हैं 324 से लेके 329, इसके बारे में जानते हैं कि इसमें क्या-क्या लिखा है। अंदर ज्यादा डिटेल, डिटेल में नहीं जाएंगे क्योंकि काफी टाइम ले लेगा। ऊपर से समझते हैं कि किस आर्टिकल में किस बारे में बात करी गई है। Aticle324 में बात करी गई है constitution, appointment, tenure, retirement of members of the Election Commission. ठीक, Aticle325 में बात करी गई है कि जो भी कोई वोटर है, जो वोट देना चाहता है election के टाइम, उस पे रिलीजन के बेस पे, रेस की बेस पे, सेक्स, कास्ट, इन ग्राउंड्स पे उसको election पे अपनी वोट देने से मना नहीं किया जा सकता। सपोज मैं अगर election के टाइम पे वोट देना चाहता हूँ और मैं एक्स वाई जेड नाम के रिलीजन से बिलोंग करता हूँ, तो जिस एरिया में election हो रहा है जहाँ पे मैं वोट देना जाना चाहता हूँ, तो मुझे वहाँ जाने से मना नहीं कर सकते। ये कौन बताता है? ये Aticle324 बताता है कि आपका अगर कोई रिलीजन है, कोई रेस, सेक्स, कास्ट, इस ग्राउंड पे आपको वोट डालने से मना नहीं किया जा सकता। Aticle325 में ये बताया गया है। अब Aticle326 में क्या बताया गया है? इसमें बताया गया है आपकी उम्र कितनी होगी election में वोट डालने के लिए। एट प्रेजेंट election में सबको पता है 18 साल से ज्यादा के व्यक्ति अपने वोट डाल सकते हैं, यानी कि अगर आपकी एज 18 हो गई या उससे ज्यादा है तो आप election में वोट डाल सकते हो। क्या ये 18 एज अभी थी? ये अभी है बट पहले से नहीं है। पहले एज थी 21 ईयर्स, यानी 21 साल या 21 साल से ऊपर का अगर कोई व्यक्ति है तो ही वो वोट डाल सकता है। तो प्रीलिम्स में एक क्वेश्चन यहाँ से भी बनता है कि जो वोटर की एज है जो पहले 21 थी, अब उसको बाद में बदल के 18 कर दिया है, तो वो कौन से कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट से किया है? सिक्सटी फर्स्ट। ये पूछा हुआ क्वेश्चन है, सिक्सटी फर्स्ट अमेंडमेंट एक्ट से एज में डिफरेंस किया गया था, यानी कम कर दी गई थी। अब बात आती है कि हमें वोट डालने का जो अधिकार है वो कौन सा राइट है? क्या वो कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है या वो लीगल राइट है या हमारा फंडामेंटल राइट है? ये भी पूछा हुआ क्वेश्चन है और इंपॉर्टेंट है। मेरी आज की क्लास में काफी ऐसे क्वेश्चंस बन जाएँगे जो आपके प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट रहेंगे, साथ ही साथ मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट रहेंगे, <coughs> क्योंकि चांसेस हो जाते हैं कभी-कभी डिस्क्रिप्टिव टाइप में पूछ लेते हैं। और Election Commission तो अभी इतना चर्चाओं में रहा है तो पॉसिबिलिटी दोनों में है कि प्रीलिम्स और मेंस दोनों में क्वेश्चन बन सकते हैं, तो ध्यान से लेक्चर सुनिएगा। अब बात करें थे हम लीगल राइट के बारे में कि ये लीगल राइट है, क्योंकि मैंने लिखा है तो आप समझिए लीगल राइट है। कॉन्स्टिट्यूशनल राइट क्यों नहीं है? कॉन्स्टिट्यूशनल राइट ये इसलिए नहीं है क्योंकि आर्टिकल एज 18 के बारे में कॉन्स्टिट्यूशन में कहीं नहीं दे रखा। ये राइट सिर्फ और सिर्फ पार्लियामेंट का है कि वो क्या उम्र रखना चाहती है, तो इसलिए ये लीगल राइट है। अगर ये चीज कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन होती तो ये हमारा कॉन्स्टिट्यूशनल राइट हो जाता। <coughs> फंडामेंटल राइट इसलिए, इसलिए नहीं है क्योंकि ये आर्टिकल यानी चैप्टर नंबर 3 में मेंशन नहीं है। अगर ये चैप्टर नंबर 3 में मेंशन होता कि ये एज के व्यक्ति वोट डाल सकते हैं तो ये हमारा फंडामेंटल राइट हो जाता। ठीक, समझ में आया? फंडामेंटल राइट क्यों नहीं है? क्योंकि चैप्टर पार्ट 3 में नहीं है।
कॉन्स्टिट्यूशनल राइट क्यों नहीं है? क्योंकि इसके बारे में कॉन्स्टिट्यूशन में कहीं नहीं दे रखा ये राइट कि क्या उम्र रहेगी व्यक्ति की वोट डालने की, ये राइट सिर्फ पार्लियामेंट के पास है और इसलिए इसको एक लीगल राइट बताया गया है। Aticle324 में बताया गया है कि पार्लियामेंट के पास ये पावर है कि वो ही रूल्स बना सकती है किस चीज से रिलेटेड, कि election में क्या-क्या काम होगा, इलेक्टोरल इलेक्टोरल राइट या इलेक्टोरल रोल कैसे बनेगा, डिलिमिटेशन कमीशन कब अपॉइंट होगी, कैसे काम करेगी, ये सारा बताया गया Aticle327 में। 328 में बात करी गई है कि अगर पार्लियामेंट 327 में ये काम नहीं करती तो ये काम स्टेट में स्टेट लेजिस्लेचर का बन जाएगा कि वो अपने स्टेट में डिसाइड कर लेगी कब election होगा और उसमें इलेक्टोरल रोल डिलिमिटेशन कमीशन कैसे कैसे काम करेगी, वो काम स्टेट लेजिस्लेचर का बन जाएगा इन केस अगर 327 में पार्लियामेंट नहीं करती। ठीक, 329 में बात करी है बार ऑन कोर्ट, यानी कि कोर्ट के पास, कोर्ट पे ये बार लगा दिया गया है कि election से रिलेटेड आप कोई भी केस हियरिंग में नहीं लोगे अनलेस एंड अनटिल वो election पिटीशन फाइल नहीं होती। यानी कि कोर्ट इस बात पे हियरिंग नहीं सुनेगा कि election टाइम पे नहीं हुआ या election उस जगह पे नहीं हुआ या कॉन्स्टिट्यूएंट इलेक्टोरल रोल में कुछ गड़बड़ थी, इस पे नहीं सुनेगी, सुनेगी सिर्फ और सिर्फ आपकी election पिटीशन। अगर कोर्ट में election पिटीशन फाइल हुआ तो ही आपकी हियरिंग होगी, अदरवाइज नहीं होगी। कोर्ट पे ये बार लगाया गया है 329 में। अब बात करते हैं Election Commission कौन कौन सी बॉडीज का election कराती है। लोकसभा, राज्यसभा, प्रेसिडेंट का election भी Election Commission कराती है, फिर वाइस प्रेसिडेंट का election भी Election Commission कराती है, लेजिस्लेटिव काउंसिल जिसमें हमारे एम एल, एम एल सीज चुने जाते हैं, लेजिस्लेटिव असेंबली जिसमें एम एल एज चुने जाते हैं। अब एक आपका प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से ये वाला क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट बनता है, स्टेट Election Commission ये ओरिजिनली हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं था, इसको ऐड किया गया था सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट एक्ट से। तो ये वाला क्वेश्चन आपका प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, ध्यान से सुनना। फिर स्टेट Election Commission किस किन ऑर्गेनाइजेशन है, किस चीज का election कराते हैं, ये कराते हैं पंचायत और म्युनिसिपैलिटी का, इतना तो सबको पता ही होगा। अब बात करते हैं Election Commission में सदस्य कौन-कौन होते हैं।
पहले होते हैं हमारे chief election commissioner and election commissioner. अभी हाल फिलहाल में इलेक्शन कमिश्नर अपॉइंट हुए हैं, कमेंट में जरा उनके मेरे को नाम बताना कि दो व्यक्ति अपॉइंट हुए उनका क्या नाम है। अब बात आती है ये जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर है और ये इलेक्शन कमिश्नर है, लोगों को लगता होगा कि चीफ नाम आगे ऐड हो गया तो इनके पास ज्यादा पावर है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर और इलेक्शन कमिश्नर की दोनों की पावर सेम होती है। मतलब कि अगर इलेक्शन कमिश्नर में कोई भी एक डिसीजन लिया जाएगा तो वो मेजोरिटी पे लिया जाएगा। अगर दोनों इलेक्शन कमिश्नर ने हाँ कर दी किसी चीज के लिए और उसी चीज के लिए इलेक्शन कमी-, चीफ इलेक्शन कमिश्नर मना कर रहे हैं, तो भी जो चीफ, अ, इलेक्शन कमिश्नर हैं वो उस चीज पे जिन्होंने जिस चीज पर उन्होंने हाँ करी है वो एग्जीक्यूट हो जाएगी। यानी कि इनकी पावर चीफ इलेक्शन कमिश्नर की और इलेक्शन कमिश्नर की पावर्स सेम होती हैं। ठीक, ऐसा क्यों सेम क्यों होती है? क्योंकि 1950 और 1989 तक का जो पीरियड था उस टाइम सिर्फ सिंगल मेंबर थे, यानी कि उस टाइम सिर्फ चीफ इलेक्शन कमिश्नर थे, इलेक्शन कमिश्नर नाम की कोई पोस्ट नहीं थी। बाद में जब हमारी पॉपुलेशन बढ़ी, काम वर्कलोड ज़्यादा हुआ, तो हमें लगे कि हमें और मेंबर्स की ज़रूरत है, तो <clears throat> इलेक्शन कमिश्नर, अ, अमेंडमेंट एक्ट 1989 में इस एक्ट के आने के बाद चीफ, अ, इलेक्शन कमिश्नर को अपॉइंट किया गया। एक प्रीलिम्स का क्वेश्चन बनता है कि किस कमेटी के रिकमेंडेशन पे ये अमेंडमेंट हुआ था, तो याद रखना तारकुंडे कमीशन, अ, कमेटी के रिकमेंडेशन पे ये अमेंडमेंट आया था और उस अमेंडमेंट के बाद इलेक्शन कमिश्नर का अपॉइंटमेंट होने लगा है। अच्छा, इलेक्शन कमिश्नर कितने होंगे? 2, 3, 4, ये कुछ आइडिया है कितने हो सकते हैं? तो ये डिपेंड करता है प्रेसिडेंट पे कि जितना वो चाहते हैं वो कर सकते हैं। हाल फिलहाल में अभी 3 सदस्य ही हैं, एक हमारे इलेक्शन कमी-, दो, दो इलेक्शन कमिश्नर और एक चीफ इलेक्शन कमिश्नर। अब बात करते हैं कि इलेक्शन कमिश्नर और चीफ इलेक्शन कमिश्नर को अपॉइंट कौन करेगा? हमारे प्रेसिडेंट। अगर election commissioner chief election commissioner चाहते हैं कि वो रेजिग्नेशन दे दें अपनी पोस्ट से, तो वो रेजिग्नेशन देंगे प्रेसिडेंट, यानी अपॉइंटमेंट प्रेसिडेंट करेंगे और रेजिग्नेशन आपको देना है तो आप जाके प्रेसिडेंट को दे दें। अब बात करते हैं रिमूवल की, कि अगर हम चीफ इलेक्शन कमिश्नर को रिमूव करना चाहते हैं उनकी पोस्ट से, तो क्या कर देंगे? कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं, बट जो प्रोसेस है वो बहुत ही ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड है। क्यों कॉम्प्लिकेटेड है? क्योंकि चीफ इलेक्शन कमिश्नर को हम जो सुप्रीम कोर्ट के जज होते हैं उनके समान ही मानते हैं। यानी कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर का जो ओहदा है वो सुप्रीम कोर्ट के जज के ओहदे जैसा ही होता है। तो जब तो जो प्रोसीजर सुप्रीम कोर्ट के जज के रिमूवल का होता है, सेम प्रोसीजर हम फॉलो करते हैं चीफ इलेक्शन कमिश्नर का। कैसे? कि दोनों सदन में रेजोल्यूशन जाएगा और स्पेशल मेजोरिटी से पास होना चाहिए। प्रीलिम्स का क्वेश्चन पूछ बताया मैंने आपको आंसर, स्पेशल रेजोल्यूशन से पास होना चाहिए तभी हटेंगे वो। अब बात आता है, बात आती किस ग्राउंड्स पे हटेंगे, ऐसे ही हटा देंगे। दो ग्राउंड्स हैं, पहला है मिसबिहेवियर और दूसरा है इनकैपेसिटी। तो ये भी आपका प्रीलिम्स का क्वेश्चन हो गया, मिसबिहेवियर और incapacity are the two grounds जिसपे हम चीफ इलेक्शन कमिश्नर को हटा सकते हैं। अब बात आती है इलेक्शन कमिश्नर की कि इनको किस ग्राउंड पे हटाएँगे, या इनको इनको ग्राउंड की जरूरत ही नहीं है, मन करा तो हटा दिया। इनको हटाने के लिए चीफ इलेक्शन कमिश्नर की रिकमेंडेशन जाएगी, तभी प्रेसिडेंट हटा सकते। अगर चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने रिकमेंडेशन नहीं दिया तो ये हटेंगे नहीं, और अगर दे दिया तो प्रोसीजर स्टार्ट हो जाएगा इलेक्शन कमिश्नर के रिमूवल के लिए। अब बात करते हैं इलेक्शन कमीशन की क्या फंक्शंस हैं और क्या ड्यूटीज हैं। <clears throat> पहला, स्टेटस ऑफ नेशनल और स्टेट पार्टी। भाई ये डिसाइड करते हैं कि अच्छा इस पार्टी का स्टेटस नेशनल होगा स्टेट, वो डिसाइड करेगी हमारी इलेक्शन कमीशन। दूसरा, प्रिपेयर इलेक्टोरल रोल, जो वोटर लिस्ट बनती है इलेक्शन के टाइम, ये कौन बनाता है? ये इलेक्शन कमीशन बनाती है। तीसरा, डिटर्मिनस डिटरमाइन टेरिटोरियल एरिया, एक डिलिमिटेशन कमीशन बनती है, अपॉइंट होती है, और वो आपके पॉपुलेशन की इस एरिया में कितनी पॉपुलेशन है उस पॉपुलेशन के हिसाब से कॉन्स्टिट्यूएंसी को डिवाइड किया जाता है। तो वो काम कौन करता है? जब ये डिवाइड हो जाता है तो उस पर सील लगाना, ऑथराइज करना, ये काम भी इलेक्शन कमीशन का होता है। आपसे एक क्वेश्चन पूछा पूछता हूं, अब तक कितनी बार डिलिमिटेशन कमीशन अपॉइंट हुए? पहला, और दूसरा लास्ट टाइम कौन सा ईयर था जब वो अपॉइंट हुए? ये अपना कमेंट बॉक्स में आप आंसर दे देना। चौथा इनका फंक्शन है ग्रांट सिंबल्स। भाई हर पार्टी का अपना एक सिंबल होता है, तो वो सिंबल भी ग्रांट करने की पावर अपनी इलेक्शन कमीशन के पास है। फिफ्थ है हमारा एनफोर्स कोड ऑफ कंडक्ट, कि जैसे ही इलेक्शन का टाइम पीरियड पास आएगा कोड ऑफ कंडक्ट एनफोर्स हो जाएगा। हमने ये पढ़ लिया क्या क्या कंपोजिशन है, कौन कौन इलेक्शन कमीशन में होता है, रिमूवल, अपॉइंटमेंट, ये सब पढ़ लिया। अब कुछ कमियां जो इलेक्शन कमीशन में हैं, फ्लॉज जिसको बोलते हैं, उस बारे में पढ़ते हैं। पहला है नो क्वालिफिकेशन। कॉन्स्टिट्यूशन में ये कहीं पे भी मेंशन नहीं है इलेक्शन कमीशन और चीफ इलेक्शन कमिश्नर की क्या क्वालिफिकेशन होगी। पहला फ्लॉ ये है। दूसरा, टर्म नॉट स्पेसिफाइड।
Constitution में ये भी मेंशन नहीं है कि कितने टाइम पीरियड के लिए election commissioner, chief election commissioner appoint रहेंगे। ये टाइम पीरियड भी कॉन्स्टिट्यूशन में कहीं नहीं है। वैसे ये पावर सिर्फ पार्लियामेंट के पास दे रखी है और उन्होंने डिसाइड कर रखा है छह साल, या तो आपको काम करते हो छह साल हो गए हो या फिर आपकी एज 65 इयर्स हो गई हो, इन दोनों में से जो भी चीज पहले हो जाएगी आप हट जाओगे, यानी सीट वैकेट हो जाएगी। तीसरी कमी है रीअपॉइंटमेंट। अगर चीफ इलेक्शन कमिश्नर या इलेक्शन कमिश्नर रिटायर हो गए, उनका टेन्योर खत्म हो गया, तो पार्लियामेंट कॉन्स्टिट्यूशन ने यह भी प्रावधान दे रखा है कि उनको दोबारा से रीअपॉइंट किया जा सकता है। फोर्थ, नो ट्रांसपेरेंसी। ये नो ट्रांसपेरेंसी जो लिखा है ना, यही हाल फिलहाल में मुद्दा है। तो ये नो ट्रांसपेरेंसी कैसे, अपॉइंटमेंट कौन करेगा, कैसे होएगा, क्या प्रोसीजर है, ये भी संविधान में कहीं नहीं दे रखा, यानी ट्रांसपेरेंसी है ही नहीं। तो ये जो चार पॉइंट्स थे ये हमारी कमी कमी के बारे में थी। I hope you like this session. कोई अगर डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में अपना कमेंट करना। जल्द ही मुलाकात होगी।